चलिए अभी हम एक सीरीज स्टार्ट किए हैं, वो सीरीज है DIAMOND RULE का। ये जो DIAMOND RULE है ना ही गोल्डन है और ना ही सिल्वर है, सीधा DIAMOND RULE है। और ये DIAMOND RULE हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि ssc जो है ना वो बहुत ज़्यादा पूछता है, ये सब घुमा घुमा करके, घुमा घुमा के बहुत ज़्यादा पूछता है, ठीक है। <clears throat> हम वही सब रूल लेके आए हैं जो बहुत ज़्यादा घुमाया जाता है, ठीक। अब क्या अगर जैसे हम chsl 2024, CGL 2024 और MTS 2024 उसको टारगेट लेकर के ये पढ़ रहे हैं, ठीक। आप क्या करिए कि इस वीडियो को कम से कम 3 से 4 मिनट तक देखें। देखने के बाद लगे कि नहीं वीडियो ख़राब है या फिर वीडियो अच्छा नहीं है या फिर समझ में नहीं आ रहा है, तो क्या करें कि तुरंत वीडियो को डिसलाइक कर दें और डिसलाइक करने के बाद वीडियो को स्किप कर दें और स्किप करने के बाद किसी और का वीडियो देखें जहां आपको ज़्यादा समझ में आ रहा होगा, ठीक है। क्योंकि नौकरी लेना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। यूट्यूब पर ऐसे भी बहुत बड़े-बड़े प्लेटफॉर्म हैं सीखने का, हम तो उन लोग के सामने अभी दूध मुहा बच्चा है, बच्चा ही तो है, वो तो सब्सक्राइबर से पता लग रहा होगा, तो आप वहाँ जा कर के भी देख सकते हैं, ठीक है। अभी तो हम बच्चा ही हैं, तो उम्मीद करते हैं कि सेशन ठीक लगेगा। अगर ठीक लगा तो आप हमारे साथ कंटिन्यू बने रहिएगा। हम इंग्लिश का डर, चाहे हिंदी माध्यम से हो या अंग्रेजी का डर का स्टूडेंट हो, हम इंग्लिश का डर थोड़ा सा ख़त्म करने का पूरा कोशिश करेंगे, है ना, ख़त्म करने का पूरा कोशिश करेंगे। क्योंकि हम भी जब एग्जाम स्टार्ट किए थे ना इंग्लिश में, तो 9 सही 11 गलत, 7 सही 13 गलत, ऐसे होता था। शर्माते नहीं है बोलने में। कभी-कभी 4 सही 24 गलत, ये भी हुआ है, 4 सही 21 गलत। अब सोच लीजिए कि इंग्लिश का लेवल क्या था मेरा। अभी भी बहुत खतरनाक नहीं है, लेकिन हाँ बस इतना है कि ठीक ठाक है, एवरेज है, ठीक ठाक है मतलब एवरेज ही मान के चलते हैं। आज तक हमको लगता है 25 में 25 इंग्लिश में कभी नहीं मारे। ये भांजने वाला और फेंकने वाला बात नहीं है कि बोल देंगे यार इंग्लिश पढ़ाते 25 में 25, आउट ऑफ 25 में 25, नहीं, कभी नहीं आया 25 में 25, है ना। 23 सही हुआ, 23 सही 2 गलत, 22 सही 3 गलत, 21 सही 4 गलत, 20 सही 5 गलत। क्वेश्चन टफ रहने के बाद 18 सही 7 गलत भी होता है, 16 9 भी हो जाता है, ऐसा नहीं है। फेंकने से क्या हो जाएगा मेरा, है ना। लेकिन एवरेज अगर देखें तो 21 4 22 3 ये चलता रहता है सिलसिला, है ना। 23 2 ये सब सिलसिला है जो चलता रहेगा, है ना। खास करके पीटी वाला में तो ऐसा ही रहता है। तो <clears throat> अब तो फेंकने वाली बात नहीं। तो हम क्या करते हैं कि इसको जैसे हम अब बोले तो कि 7 सही और 11 गलत हुआ करता था, तो धीरे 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 प्रैक्टिस करके जब हम कर लिए तब हमको आया हिम्मत कलेजा कि साला कोई भी कर सकता है, डरना नहीं है खाली बस इंग्लिश से, है ना। उम्मीद करते हैं कि सेशन ठीक लगेगा। बढ़ते हैं आगे।
सबसे पहला DIAMOND RULE क्या है, ssc chsl 2024 के लिए है, फोर नहीं, मतलब ये 2024 chsl के लिए हम पढ़ा रहे हैं क्योंकि अभी उसका एग्जाम है, और अभी उसका एग्जाम है तो पढ़ा रहे हैं। फिर वो एम टी एस आएगा वो भी काम देगा, सी जी एल में भी काम देगा। तो मोस्ट रिपीटेड का मतलब होता है कि बहुत ज़्यादा रिपीट हुआ है वो, इसलिए ये वीडियो बनाया जा रहा है। सबसे पहले एक होता है पॉजिटिव एडजेक्टिव और एक होता है पॉजिटिव प्रोनाउन। समझते हैं ये पॉजिटिव एडजेक्टिव और पॉजिटिव प्रोनाउन होता क्या है। जैसे माई है, ये हमारा पॉजिटिव एडजेक्टिव है, योर है, ये पॉजिटिव एडजेक्टिव है, हिज है, ये भी पॉजिटिव एडजेक्टिव ही, हर है, देयर है, आवर है, इट्स है। अब यहां देखें तो माई का बन गया है माइन, योर का बन गया है योर्स और हिज का बन गया है हिज। हिज का क्या बना है, हिज। आप लोग को हम बताएंगे कि ये आखिर हम डब्बा अगर बना रहे हैं, इसको हाईलाइट कर रहे हैं तो क्यों कर रहे हैं, कुछ तो कारण होगा। हर का बना है हर्स, देयर का देयर्स, आवर का आवर्स, इट्स का इट्स। अब इसको भी हम क्या करते हैं, अंडरलाइन करते हैं, <clears throat> मतलब घेर देते हैं स्क्वायर से, रेक्टेंगल से। ठीक, सवाल हम घेर इसलिए दिए हैं कि सर आप तो बता रहे हैं कि ये जो रूल नंबर वन है पॉजिटिव एडजेक्टिव और पॉजिटिव प्रोनाउन का, ये कैसे होगा, हम एग्जाम्पल सहित बताएंगे, क्वेश्चन पूछा हुआ वो भी बताएंगे। हम ये बता रहे हैं कि ये इसको बोलते हैं पॉजिटिव एडजेक्टिव, इसको बोलते हैं पॉजिटिव प्रोनाउन। तो समझ में आ गया कि सर आप तो बता दिए, तो हमको समझ में आ गया कि माई पॉजिटिव एडजेक्टिव है तो माइन पॉजिटिव प्रोनाउन है, योर पॉजिटिव एडजेक्टिव है तो योर्स हमारा पॉजिटिव प्रोनाउन है। लेकिन अभी ये नहीं समझ में आ रहा है कि जब हीज आएगा तब हम कैसे समझे कि वो पॉजिटिव एडजेक्टिव होगा, और ये जब हीज आएगा तब हम कैसे समझे कि ये पॉजिटिव प्रोनाउन होगा, क्योंकि दोनों तो सेम ही दिख रहा है। तुम कैसे जानेंगे, कब जानेंगे, कब होता है पॉजिटिव एडजेक्टिव, कब होता है पॉजिटिव प्रोनाउन, ये तो दिमाग घूर जाएगा दोस्त, कैसे पता करेंगे इसको। या फिर इट्स है और ये इट्स है तो फिर कैसे पता करेंगे कि ये पॉजिटिव एडजेक्टिव है या फिर पॉजिटिव प्रोनाउन है, है ना। तो, तो समझ में नहीं आएगा, पता ही नहीं चलेगा, बाप का नाम बोला जाएंगे क्वेश्चन में मिल जाएगा sir possessive adjective possessive pronoun छाटे कैसे। अभी आज के बाद से फिर नहीं भूलना है हम लोग को। क्यों नहीं भूलना? ये जो पॉजिटिव एडजेक्टिव है, ये पॉजिटिव एडजेक्टिव के बाद, ये पॉजिटिव एडजेक्टिव के बाद नाउन जरूर आएगा, नाउन रहेगा। लेकिन इस पॉजिटिव प्रोनाउन के बाद, यहां लिख देते हैं, यहां जगह नहीं है, इस पॉजिटिव प्रोनाउन के साथ नाउन नहीं रहेगा। समझ में आ रहा क्या बोल रहे हैं? अब छांट लेंगे हम कि अगर इन सब के साथ अगर, अगर हीज हर उसके बाद अगर नाउन है तो समझ जाएंगे वो पॉजिटिव एडजेक्टिव है, अगर नहीं है तो ये पॉजिटिव प्रोनाउन है। जैसे <clears throat> हम एक एग्जांपल लिख करके दिखा रहे हैं, कोई भी एग्जांपल ले लेते हैं, कोई जरूरी नहीं कि हम खाली यही एग्जांपल ले, कोई भी एक एग्जांपल लिख कर दिखा देते हैं। जैसे हम बोले कि this is, this is This is your pen, your pen. अब आप बताइए कि ये पॉजिटिव एडजेक्टिव है या पॉजिटिव प्रोनाउन है। तो सीधा सीधी दिमाग में होगा कि पेन तो हमारा क्या है, नाउन है, और जब पेन नाउन है तो इसका मतलब नाउन के पहले आया है और नाउन जरूर यूज होगा, तो नाउन यूज हुआ है, तो इसका मतलब ये पॉजिटिव एडजेक्टिव हुआ। क्या है? पॉजिटिव एडजेक्टिव। अगर हम लिखे this is his pen, this is his pen लिख करके दिखा देते हैं, तो अगर हिज लिखेंगे तब कंफ्यूजन होगा। अगर मान लेते हैं अगर हम इसको हिज कर दें, एक थोड़ा सा मिस्टेक हो गई ना, अगर मान लेते हैं हम हिज कर दें, दिस इज हिज पेन, तो इसका मतलब हिज पेन है, तो हम कैसे समझे कि पॉजिटिव एडजेक्टिव है पॉजिटिव प्रोनाउन है? क्योंकि अभी हम बताएं कि अगर प्रोनाउन होगा ना तो उसका आगे नाउन रहेगा ही नहीं, लेकिन यहाँ पेन है यानी कि नाउन है, और जब नाउन है तो ये फिर पॉजिटिव एडजेक्टिव का काम करेगा। अगर नहीं रहेगा, यहाँ अगर पेन मिटा दे तो फिर ये क्या हो जाएगा, ये पॉजिटिव प्रोनाउन हो जाएगा। ठीक, अभी हम इसको पूरा लिख करके दिखाते हैं, ये मिटा रहे हैं अभी हम। दिस इज योर पेन, ये तुम्हारा कलम है, and and that is yours, that is yours, ये एक मेरा कलम है और वो तुम्हारा कलम है। ठीक, तो this is your pen and that is yours, मतलब ये मेरा कलम है और ये तुम्हारा, दैट इज योर्स, ये तुम्हारा। तो कहने का मतलब है कि ये पॉजिटिव एडजेक्टिव था, आगे नाउन है, पेन है, लेकिन ये पॉजिटिव प्रोनाउन है, पॉजिटिव प्रोनाउन है ना योर्स, तो इसके बाद आगे नाउन है क्या? नहीं है, तो इसका मतलब ये सही है। अगर हम करें योर्स पेन तो फिर गलत हो जाएगा, योर्स पेन अगर करें तो गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि थोड़ा सा अगर हम देखें, पीला दिखेगा, देख लेते हैं, अगर हम लिखें नहीं दिखेगा, कौन कलर ले ले, ब्लू दिख जाना चाहिए। अगर हम इसको लिखें योर पेन बराबर होता है योर्स, योर पेन बराबर योर्स, तुम्हारा कलम, ये भी तुम्हारा कलम का ही मीनिंग दे रहा है। ठीक, अब तो समझ में थोड़ा थोड़ा तो समझ में आ रहा होगा। अभी एग्जांपल देंगे ना तो पूरे दिमाग में एकदम सट से मारेगा, कलेजी वोल्टी भी एकदम सब हिला के रख देगा, है ना। ये था। तो पॉजिटिव एडजेक्टिव के बाद नाउन आएगा और पॉजिटिव प्रोनाउन के बाद नाउन नहीं आएगा। और ये भी याद रखना है कि इन लोग के बीच में कभी भी आर्टिकल का प्रयोग नहीं होता, ये भी याद रखना है, आगे बताएंगे उसके बारे में, है ना, ज़्यादा हौच पोच हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं यहाँ कुछ तो समझ में आएगा थोड़ा सा। आगे बढ़ते हैं। अब ये हो गया। अब थोड़ा सा हम देखते हैं, वही चीज लिख दिए हैं हम कि पॉजिटिव एडजेक्टिव के बाद नाउन होता है, लेकिन पॉजिटिव प्रोनाउन के बाद नाउन नहीं होता है। पॉजिटिव एडजेक्टिव के बाद नाउन क्या होता है? होता है, लेकिन पॉजिटिव प्रोनाउन के बाद नाउन नहीं होता है। ठीक, जैसे अब वो जो बोल रहे थे कि आर्टिकल वाला, वो यहां भी लिख दिया है, नोट में लिख दिया है, बड़ा हिट है। ठीक है, कि नाउन के पहले जब पॉजिटिव एडजेक्टिव हो, जैसे हम लिखे थे ना, जैसे हम एग्जांपल जो वहां लिखे थे वहां लिख देते हैं, this is your pen, this is your a pen कर देते हैं, This is your a pen, मतलब नाउन के पहले जब पॉजिटिव एडजेक्टिव होता है तो नाउन ये हुआ, और नाउन के पहले क्या है हमारा, पॉजिटिव एडजेक्टिव है। नाउन के पहले क्या है, पॉजिटिव एडजेक्टिव है। और नाउन के पहले जब पॉजिटिव एडजेक्टिव होता है तब नाउन के ठीक पहले कोई आर्टिकल नहीं होगा। तो नाउन के पहले ठीक आर्टिकल नहीं होगा, मतलब नाउन के पहले अगर पॉजिटिव एडजेक्टिव है, कैसे जाने पॉजिटिव एडजेक्टिव है, क्योंकि नाउन है तो पॉजिटिव एडजेक्टिव है। तो पॉजिटिव एडजेक्टिव है और बोल रहा है कि अगर पॉजिटिव एडजेक्टिव हो तो उस नाउन के पहले कोई भी आर्टिकल नहीं लगेगा। इसका मतलब ये जो लिखे हैं ये हम गलत लिखे हैं भाई, पूछा गया सवाल है, है ना, ये तो गलत लिखे हैं इसका मतलब। तो ये दिस इज योर पेन ठीक लिखे थे पहले, अभी गलत लिखे हैं। तो बताएं कि पॉजिटिव एडजेक्टिव का नाउन होता है और पॉजिटिव प्रोनाउन के बाद नाउन नहीं होता है। और नोट में लिखें कि नाउन के पहले जब पॉजिटिव एडजेक्टिव होता है तब नाउन के ठीक पहले कोई आर्टिकल नहीं लगेगा। ठीक है, हम इसके अभी ये जो समझा रहे हैं ना, इसमें क्वेश्चन भी देंगे बनाने के लिए कि देखते हैं छाट पाते कि नहीं छाट पाते। क्वेश्चन टफ नहीं होता है, समझ खाली लैंग्वेज बड़ा लिख देगा ना, उसके बाद अरे बेटा दूध दही सब सही, अब तो गलियों हम वही जहाँ ना जाग चाहिए, ऐसे ही बोलते हैं ना। तो इसका मतलब है कि साला ये तो दिक्कत हो जाता है, बाप का नाम भुला जाएंगे, बड़ा बड़ा क्वेश्चन देगा, लैंग्वेज खाली देगा, लेकिन वही खोदी पहाड़ निकली चूहिया, ऐसा ही रहता है, है ना। तो वही वाला हाल हो जाता है कि इंग्लिश बहुत जानते मगर कुछ नहीं, घर में भूंजल भांगना निर्मंगल ठेरकी, वही हाल रहेगा फिर इंग्लिश का, अगर नहीं अच्छा से पढ़ पाएंगे तो। बुझाया नहीं होगा तो ऐसे ही अपना है ये, है ना। अब इसमें हम क्या करते हैं, लिख करके थोड़ा सा एग्जांपल देते हैं। अब ये बताना आपको कि this is my my book, और बुक क्या है हमारा, नाउन है। बुक हमारा क्या है, नाउन है। और जब बुक हमारा नाउन है तो उसके पहले जो यूज होगा तो यह होगा पॉजिटिव एडजेक्टिव, क्योंकि पॉजिटिव एडजेक्टिव के बाद नाउन होता है। ठीक, दिस बुक इज माइन, अब ये माइन है, माइन के बाद नाउन है क्या, खत्म हो गया ना, नाउन तो है ही नहीं। और जब नाउन नहीं है तो इसका मतलब ये हो गया पॉजिटिव प्रोनाउन, पॉजिटिव प्रोनाउन। अब ऐसे याद रखते हैं, मतलब कुल मिला के जब नाउन है तो आगे एडजेक्टिव होगा, और ये खुद प्रोनाउन है, खुद इसमें प्रो, अगर हम प्रोनाउन लिखते हैं तो इसमें नाउन वर्ड छुपा है कि नहीं है, नाउन वर्ड तो छुपा हुआ हो रहता है, फिर नाउन कहां से देंगे आगे, ऐसे ही समझाने के लिए बोल रहे हैं ना, याद रखने के लिए। चलिए, तो ये हुआ possessive pronoun. This is my house, अब ये हाउस क्या है, नाउन है, नाउन के पहले इसका मतलब नाउन है तो ये तो पॉजिटिव एडजेक्टिव होगा।
ठीक, पॉजिटिव एडजेक्टिव है। एंड दैट इज योर्स, और ये तुम्हारा है, इसका मतलब दैट इज योर्स, योर्स के बाद कोई नाउन है नहीं, और जब नहीं है तो ये हुआ पॉजिटिव प्रोनाउन। जैसे दिस इज हर ड्रेस, ये उसका ड्रेस है, तो ड्रेस क्या है, नाउन, और नाउन के पहले यूज हुआ है तो इसका मतलब ये हुआ possessive adjective. And that is his dress, और ये उसका ड्रेस है, तो हिज ड्रेस लिखा हुआ तो ये भी हुआ हमारा पॉजिटिव एडजेक्टिव, क्योंकि आगे नाउन लिखा है, इसको पॉजिटिव प्रोनाउन नहीं कह सकते, क्योंकि अगर नहीं लिखल रहता ड्रेस तो तनी मनी सोचते, क्योंकि अगर नहीं लिखल रहता तो यहाँ लड़की है ना, यहाँ लड़की है वहां लड़का का है, इसीलिए अलग अलग लिख दिए। तो हिज ड्रेस मतलब वो भी पॉजिटिव एडजेक्टिव, ये भी पॉजिटिव एडजेक्टिव, ठीक। आगे हाँ, अगर बोलते हैं and that is hers, hers अगर बोलते हैं तो फिर वो पॉजिटिव प्रोनाउन होता है ना, लेकिन यहाँ लिंग बदल दिए, स्त्रीलिंग से पुल्लिंग बना दिया, माइनस से प्लस का करंट धाराने के बाद तो थोड़ा बदलना पड़ेगा। आगे अब डिटेक्ट एरर, अब एरर छांट के देखना आपको कि जो हम समझाएं वो बेहतर समझ में आया कि नहीं आया, या फिर बन रहा है कि नहीं बन रहा है। द प्रोफेसर ट्राइड, जो प्रोफेसर है वो कोशिश किया, हिज बेस्ट, अपना best, to clear all their doubts in the subject after his lecturing, after his lecturing. यानी कि इसका मतलब क्या हुआ कि द प्रोफेसर जो है वो ट्राई किया है क्या, his best to clear all their doubts in the subject after his lecturing. अच्छा एक बात अगर समझे तो हम पूरा पढ़े ना पढ़े, आप लोग को ये देखना है his best to clear, the professor tried his best, चल ठीक है वो अपना बेहतरीन चीज दिया है। उसके बाद लिखा है all their doubts in the subject after his lecturing. तो हिज लेक्चरिंग क्या ये सही है? हम तो खाली पॉजिटिव एडजेक्टिव के बारे में भी ढूंढ रहे हैं ना, खाली पॉजिटिव एडजेक्टिव खाली हमको देखना है और पॉजिटिव प्रोनाउन देखना है। तो यहाँ तो फिर ये हिज लेक्चरिंग तो नहीं होना चाहिए, क्या होना चाहिए? ये पॉजिटिव एडजेक्टिव अगर हम प्रयोग कर रहे हैं तो इसके बाद लेक्चर आना चाहिए था, हिज लेक्चर, लेक्चरिंग तो नहीं आना चाहिए था। तो इसका मतलब यहाँ तो फिर आईएनजी है, ये तो फिर गलत हो गया भाई, क्योंकि हमको नाउन चाहिए यहाँ पे, क्या चाहिए? नाउन चाहिए। तो इसका मतलब यहाँ हिज लेक्चर होना चाहिए था। बाकी तो सही है, हम खाली एरर वही बता रहे हैं जो लग रहा है कि हाँ। अब ऐसे भी देखिएगा हम पॉजिटिव एडजेक्टिव और पॉजिटिव प्रोनाउन पढ़ा रहे हैं तो वही चीज ना देखेंगे, हिज बेस्ट यहाँ तो ठीक है, है ना, to clear all their doubts in the, कुछ देखना नहीं, जहाँ है पॉजिटिव एडजेक्टिव यहाँ हम तो जो सिखा रहे हैं उस पर हम ज्यादा हिट कर रहे हैं, तो यहाँ हिज लेक्चरिंग की जगह हिज लेक्चर हो जाए। Next, Harry and Harry had already submitted his the document. हम क्या बोले थे कि अब खाली हिज वाला में हिट करते हैं ना, बाकी सीखने तो सीख लेंगे। तो हिज यहां देख ले, हैरी हैड ऑलरेडी सबमिटेड, अब यहाँ हैड है इसलिए यहाँ वर्ब का तीसरा फॉर्म है, ठीक है। अब ये हिज क्या हुआ, तो हिज के बाद देख लेते हैं कुछ है क्या, हाँ तो डॉक्यूमेंट है, और जब डॉक्यूमेंट है तो ये हमारा नाउन है, और ये नाउन है तो इसके पहले अगर यूज हुआ है और नाउन है, इसका मतलब पॉजिटिव एडजेक्टिव है।
नाउन है तो इसका मतलब पॉजिटिव एडजेक्टिव है ना, तो ये है पॉजिटिव एडजेक्टिव। इसका मतलब ये क्या है, सही है? नहीं सही है। नोट में एकदम बड़ा बड़ा अक्षर में लिख दिए थे कि पॉजिटिव एडजेक्टिव और नाउन के बीच कोई भी आर्टिकल नहीं लगेगा। पॉजिटिव एडजेक्टिव और नाउन के बीच एक भी आर्टिकल का प्रयोग नहीं करेंगे, कहे कुछ भी हो जाए। बताए नोट में लिखा था ना कि जब नाउन के पहले पॉजिटिव एडजेक्टिव हो तो उसके बीच में कोई भी आर्टिकल का प्रयोग नहीं होता है। तो इसका मतलब ये जो दा है ये काट देना पड़ेगा। ठीक, अब तो समझ में आ रहा होगा। तो ये था पूरा का पूरा, खाली एक रूल था, मात्र एक रूल था, छोटा सा रूल था, है ना। दो क्वेश्चन लेकर के आए थे इसका। तो उम्मीद करते हैं कि ये जो सेशन है वो आपको ठीक लगा होगा, और अगर ठीक लगा तो आप हमारे साथ कंटिन्यू रहें और बने रहें इस वीडियो में। ऐसा ऐसा रूल आता ही रहेगा जो 2024 को फोड़ने में आसान हो जाएगा, है ना। नारियल जिस तरह फोड़ते हैं ना उसी तरह फोड़ेंगे उसका। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।